सो जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है पुष्कर और यहाँ पे मेरे पास है ये Samsung Galaxy S21 FE। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे इस फोन में मल्टीपल तरीका है Screenshot कैप्चर करने का। इसके अलावा Long screenshot कैसे कैप्चर कर सकते हैं, Partial Screenshot कैसे कैप्चर कर सकते हैं, Screenshot से रिलेटेड जो भी और इंपॉर्टेंट फीचर होगा। इसके अलावा अगर आप भी मेरी तरह वन टैप में Screenshot कैप्चर करना चाहते हैं इस तरीके से, तो आप अपने S21 FE में किस तरीके से कर सकते हैं, वो सब कुछ हम आपके साथ इस वीडियो में शेयर करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले और सबसे बेसिक तरीके से, जिसमें आपको बटन्स का यूज करना पड़ेगा। Volume down button and power button को एक साथ इस तरीके से प्रेस करके आप Screenshot कैप्चर कर सकते हैं। नेक्स्ट आप अपने S21 FE में जो है ना पाम स्वाइप जेस्चर का यूज करके भी Screenshot कैप्चर कर सकते हैं। तो ये जो पाम वाला एरिया है इसको आपको इस तरीके से किसी भी स्क्रीन पे स्वाइप करना है एंड आप Screenshot कैप्चर कर सकते हैं। एंड ये बहुत ही प्रॉपर तरीके से वर्क करता है। अगर आपके S21 FE में ये पाम स्वाइप जेस्चर वर्क नहीं कर रहा है Screenshot कैप्चर करने के लिए, तो आपको अपने फोन के सेटिंग में आना है। सेटिंग में आपको एडवांस फीचर में मोशन एंड जेस्चर में सबसे नीचे लास्ट ऑप्शन मिलता है पाम स्वाइप टू कैप्चर, इसको इनेबल करना है। उसके बाद आप किसी भी स्क्रीन पे इस तरीके से स्वाइप करके Screenshot कैप्चर कर सकते हैं। नेक्स्ट S21 FE में आपको कंट्रोल सेंटर में भी जो है ना एक स्विच मिल जाता है Screenshot कैप्चर करने के लिए। तो किसी भी ऐप को आप यूज कर रहे हैं या किसी भी स्क्रीन पे हैं, जस्ट आपको ये जो टेक Screenshot का स्विच मिलता है इसके ऊपर टैप करना है एंड आप इस तरीके से Screenshot कैप्चर कर सकते हैं। ये Screenshot टूल बार है जहां पे आपको Long screenshot कैप्चर करने का ऑप्शन मिलता है, एडिटिंग का ऑप्शन मिलता है। इसके अलावा इसी टूल बार के हेल्प से जो है ना आप Screenshot को शेयर भी कर सकते हैं। एंड अगर आपको कंट्रोल सेंटर में ये Screenshot का स्विच ना दिखे तो आपको यहाँ पे पेंसिल के आइकन पे टैप करना है। अगर आप वन UI 6 use कर रहे हैं तो फुल व्यू में एडिट के ऑप्शन के ऊपर टैप करना है एंड यहाँ पे आपको अवेलेबल बटन्स में जो है ना Screenshot का बटन या स्विच देखने के लिए मिल जाएगा। इसको ड्रैग करके आपको अपने कंट्रोल सेंटर में प्लेस कर लेना है। एंड कंट्रोल सेंटर में ये जो Screenshot का स्विच मिलता है इसके ऊपर अगर आप Long टैप करते हैं ना तो यहाँ पे आप Screenshot के सेटिंग में आ जाएंगे। एंड ये जो Screenshot का सेटिंग है इसको एक्सेस करने के लिए आप अपने फोन के सेटिंग में एडवांस फीचर में Screenshot एंड स्क्रीन रिकॉर्डिंग में जाके भी एक्सेस कर सकते हैं। अब जब भी आप Screenshot कैप्चर करते हैं तो यहाँ पे आपको Screenshot टूल बार देखने के लिए मिलता है। अगर आप इस Screenshot टूल बार को डिसेबल करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप Screenshot सेटिंग में से इसको डिसेबल कर सकते हैं। अब अगर हम Screenshot कैप्चर करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे टूल बार शो नहीं कर रहा है, बट ये जो Screenshot टूल बार का फीचर है ना इसमें आपको काफी सारा ऑप्शंस मिल जाता है, तो मेरे अकॉर्डिंग आपको इसको इनेबल रखना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे आपको डिलीट आफ्टर शेयरिंग का ऑप्शन मिलता है, तो अगर आप इस ऑप्शन को इनेबल करते हैं, कोई भी Screenshot कैप्चर करते हैं और Screenshot टूल बार से अगर आप इस Screenshot को शेयर करते हैं तो एक बार जब आप Screenshot शेयर कर लेंगे तो ये Screenshot ऑटोमेटिकली आपके फोन में से डिलीट हो जाएगा। इसके अलावा स्मार्ट सेलेक्ट के थ्रू भी अगर आप Screenshot कैप्चर करते हैं और शेयर करते हैं ना तो शेयर करने के बाद ऑटोमेटिकली Screenshot डिलीट हो जाएगा। स्मार्ट सेलेक्ट क्या है वो आपको वीडियो में आगे पता चल जाएगा। अब नेक्स्ट यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है hide status and navigation bar का। अब यहाँ पे अगर हम इस पेज का एक Screenshot कैप्चर करते हैं एंड इस Screenshot को अगर हम यहाँ पे ओपन करते हैं तो आप देख सकते हैं कि इस Screenshot में जो है ना navigation bar and status bar भी कैप्चर हुआ है। अब अगर हम इस hide status and navigation bar के ऑप्शन को यहाँ पे इनेबल कर देते हैं एंड वापस से अगर हम इसी पेज का एक Screenshot कैप्चर करते हैं एंड Screenshot को ओपन करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस Screenshot में जो है ना navigation button and status bar जो है ना वो कैप्चर नहीं हुआ है। तो इस तरीके से आप Screenshot में जो है ना navigation bar and status bar का जो ऑप्शन है वो यहाँ से डिसेबल कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने Screenshot में जो है ना navigation bar and status bar को कैप्चर नहीं कर सकते हैं इस ऑप्शन को इनेबल करके। इसके बाद यहाँ पे आपको एक सेव ओरिजिनल Screenshot का ऑप्शन मिलता है। अब इस फीचर को अगर आप इनेबल करते हैं तो आपका स्टोरेज स्पेस जो है वो ज्यादा कंज्यूम होगा, बट इन केस अगर आप किसी Screenshot को एडिट करने के बाद वापस से उसको ओरिजिनल कंडीशन में रिवर्ट करना चाहें तो आप कर पाएंगे। इसके बाद यहाँ पे Screenshot के फॉर्मेट के लिए आपको जेपीजी और पीएनजी का ऑप्शन मिलता है। एंड नेक्स्ट जो भी आप Screenshot कैप्चर करेंगे उसको किस लोकेशन पे सेव करना चाहते हैं वो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। तो बाय डिफॉल्ट इंटरनल स्टोरेज में डीसीआईएम फोल्डर में Screenshot फोल्डर में आपका जो भी Screenshot है वो सेव होता है, बट आप चाहें तो यहाँ से फोल्डर चेंज भी कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे हम इंटरनल स्टोरेज में ही डायरेक्ट यहाँ पे जो है ना एक Screenshot का फोल्डर क्रिएट कर लेते हैं। तो अब यहाँ पे इंटरनल स्टोरेज में जो हम Screenshot का फोल्डर क्रिएट किए हैं इसको सेलेक्ट कर लेते हैं, डन के ऊपर टैप कर देते हैं। तो इस तरीके से Screenshot जिस लोकेशन पे सेव करना है वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। अब नेक्स्ट आप अपने S21 FE में एज पैनल के हेल्प से भी partial screenshot as well as normal screenshot capture कर सकते हैं। अब अगर आपके फोन में एज पैनल में जो है ना स्मार्ट सेलेक्ट या टास्क वाला कोई भी पैनल शो नहीं कर रहा है तो जस्ट आपको जो है ना एज पैनल के सेटिंग में आना होगा। तो उसके लिए जो है ना आप सेटिंग में आ जाइएगा। सेटिंग में आपको आना है डिस्प्ले सेटिंग में। डिस्प्ले सेटिंग में ही आपको यहाँ पे एज पैनल का ऑप्शन मिलता है। एज पैनल के ऊपर टैप कीजिएगा एंड यहाँ पे पैनल्स के ऊपर टैप कीजिएगा एंड यहाँ से जो है ना आप स्मार्ट सेलेक्ट एंड टास्क वाले पैनल को इनेबल कर सकते हैं। अब यहाँ पे अगर हम एज पैनल को इस तरीके से ओपन करते हैं, स्वाइप करते हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये स्मार्ट सेलेक्ट वाला पैनल है। यहाँ पे आपको रेक्टेंगल का ऑप्शन मिलता है। तो आप इस तरीके से जो है ना रेक्टेंगुलर शेप में या स्क्वायर शेप में जो है ना Screenshot या Partial Screenshot इस तरीके से कैप्चर कर सकते हैं एंड यहाँ से आप इसको सेव कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। अब अगर आप डिलीट आफ्टर शेयरिंग वाला ऑप्शन Screenshot सेटिंग में इनेबल किए हुए हैं एंड स्मार्ट सेलेक्ट के हेल्प से Screenshot इस तरीके से कैप्चर करते हैं और उसके बाद यहाँ से आप इसको शेयर करते हैं तो शेयर करने के बाद ऑटोमेटिकली ये Screenshot जो है डिलीट हो जाएगा। इसी तरीके से एज पैनल में जो है ना आपको ओवल शेप का भी ऑप्शन मिलता है, तो इसके ऊपर टैप करके जो है ना आप ओवल या सर्कुलर शेप में इस तरीके से Screenshot कैप्चर कर सकते हैं। डन के ऊपर टैप करके यहाँ से आप इसको सेव कर सकते हैं, गैलरी में शेयर कर सकते हैं। आपको एडिटिंग का भी ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ से अगर आपको अपने Screenshot पे कुछ भी एनोटेट करना है या कुछ भी इंडिकेट करना है तो यहाँ पे आपको जो है ना अलग अलग पेन पेंसिल का ऑप्शन मिल जाता है, अलग अलग कलर्स का ऑप्शन मिल जाता है। और उसके बाद जो है ना यहाँ पे आप इस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं, हाईलाइट कर सकते हैं।
इसके अलावा अगर आपको अपने Screenshot में कुछ हाइड करना है तो आपको यहाँ पे हाइड करने के लिए भी जो है ना मोज़ेक का ऑप्शन मिल जाता है, तो आप यहाँ से इस तरीके से हाइड भी कर सकते हैं Screenshot में अगर आपको कुछ हाइड करना है तो। एंड फिर आप Screenshot को सेव कर सकते हैं। एंड एज पैनल में ही आपको टास्क वाला एक पैनल मिलता है जहाँ से आप एक नॉर्मल Screenshot इस तरीके से टैप करके कैप्चर कर सकते हैं। अब वीडियो के स्टार्टिंग में हम आपको दिखाते हैं किस तरीके से आप वन टैप में Screenshot कैप्चर कर सकते हैं। वन टैप में Screenshot कैप्चर करने के लिए आपको अपने फोन के सेटिंग में आना होगा। सेटिंग में आपको एक्सेसिबिलिटी सेटिंग में आना होगा, इंटरेक्शन एंड डेक्सट्रिटी में। एंड यहाँ से आपको असिस्टेंट मेन्यू सेटिंग में आना होगा। असिस्टेंट मेन्यू को आपको इनेबल करना होगा, अलाउ करना होगा। इस तरीके से आपको एक असिस्टेंट मेन्यू देखने के लिए मिलता है। इसमें टैप कीजिएगा ना तो यहाँ पे आपको Screenshot का ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ से भी टैप करके आप Screenshot कैप्चर कर सकते हैं इस तरीके से। बट अगर आपको वन टैप में Screenshot कैप्चर करना है तो आप इसी असिस्टेंट मेन्यू का यूज करके वन टैप में Screenshot कैप्चर कर सकते हैं। उसके लिए आपको सेलेक्ट असिस्टेंट मेन्यू आइटम्स के ऊपर टैप करना होगा एंड यहाँ से जितना भी आइटम्स है वो सारा आपको रिमूव करना होगा, एक्सेप्ट Screenshot का जो ऑप्शन मिलता है वो आपको बस यहाँ पे रहने देना है। एंड फिर आपको यहाँ से बैक आ जाना है। अब ये जो असिस्टेंट मेन्यू का बटन है इसको जो है ना आप एज में हाइड कर सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पे शो एज एज आइकन का ऑप्शन मिलता है, इसको इनेबल कर देना है। अब आप देख सकते हैं कि ये जो असिस्टेंट मेन्यू का बटन है ना, ये आप एज पे इस तरीके से पावर बटन के सामने हाइड कर सकते हैं। इसके बाद इस असिस्टेंट मेन्यू बटन के ट्रांसपेरेंसी को आप यहाँ से इंक्रीज कर सकते हैं। जितना ज्यादा ट्रांसपेरेंसी रहेगा उतना कम स्क्रीन पे ये विजिबल रहेगा, जितना कम ट्रांसपेरेंसी रहेगा उतना स्क्रीन पे ये ज्यादा विजिबल रहेगा। तो हम रेकमेंड करेंगे कि आप इसको फुल पे कर दीजिए। शो एज एज आइकन को आप यहाँ पे इनेबल कर दीजिए एंड आप इस एज बटन को जो है ना अपने पावर बटन के सामने प्लेस कर दीजिए। आप चाहें तो असिस्टेंट मेन्यू का ये जो बटन है इसका साइज भी यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। स्मॉल, मीडियम एंड लार्ज का आपको ऑप्शन मिलता है, तो हम फिलहाल यहाँ पे मीडियम ही सेलेक्टेड रखे हैं। इसके बाद किसी भी स्क्रीन पे अगर आप अपने फोन के पावर बटन के सामने एज पे इस तरीके से टैप करेंगे तो आप Screenshot कैप्चर कर सकते हैं। अब जैसे यहाँ पे होम स्क्रीन पे यहाँ पे अगर हम टैप किए तो Screenshot कैप्चर हो जाएगा। तो किसी भी स्क्रीन पे जो है ना ये असिस्टेंट मेन्यू का बटन आपको बहुत ज्यादा विजिबल नहीं रहेगा। अब हम आपको दिखाते हैं किस तरीके से आप Long screenshot कैप्चर कर सकते हैं। तो किसी भी स्क्रीन पे जहां पे स्क्रॉलिंग पॉसिबल है वहां पे आप Long screenshot कैप्चर कर सकते हैं। एंड Long screenshot कैप्चर करने के लिए सिंपली आपको किसी भी तरीके से Screenshot कैप्चर कर लेना है। Screenshot टूल बार में आपको यहाँ पे एरो मिलता है फर्स्ट ऑप्शन, इसके ऊपर जितना आप टैप करते रहिएगा, जितना स्क्रॉलिंग का ऑप्शन अवेलेबल रहेगा उतना Long screenshot आप यहाँ से कैप्चर कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से जो है ना ये Long screenshot यहाँ पे कैप्चर हो गया है। तो फ्रेंड्स यही था Samsung Galaxy S21 FE में मल्टीपल तरीका Screenshot कैप्चर करने का एंड किस तरीके से आप वन टैप में Screenshot कैप्चर कर सकते हैं, Partial Screenshot आप कैसे कैप्चर कर सकते हैं। इसके अलावा जो भी इंपॉर्टेंट Screenshot से रिलेटेड features था या सेटिंग्स था वो सब कुछ मैं आपके साथ शेयर किए। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल लिमिट में कीजिए। S21 FE से रिलेटेड चैनल पे काफी सारा वीडियोस है। आपको इस फोन के रिगार्डिंग कोई भी डाउट हो, क्वेरी हो, आप कॉमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, जय हिंद।